नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है Harshit Dwivedi. यहाँ पे हम लोग बात करेंगे first day in office. Joe Biden officially USA के राष्ट्रपति प्रेसिडेंट बन गए हैं और इन्होंने प्रेसिडेंट की कमाल संभालते ही अपना काम शुरू कर दिया है। काम क्या है कि Donald Trump ने जो जो भी डिसीजंस लिए थे उन डिसीजंस को खत्म करना, हटाना। देखिए, दो प्रकार की पावर्स होती हैं, एक होती है एग्जीक्यूटिव पावर, एक होती है लेजिस्लेटिव पावर। एग्जीक्यूटिव पावर यानी कि एक रिप्रेजेंटेटिव अपने एंड पे डिसीजन ले ले और उस डिसीजन को किसी लेजिस्लेचर से पास कराने की जरूरत ना पड़े। जैसे कि फॉर एग्जांपल हमारे देश में council of ministers head by prime minister, ये एग्जीक्यूटिव है, रियल एग्जीक्यूटिव। अभी कल की डेट में ये कोई डिसीजन लेते हैं और उस डिसीजन को लोकसभा राज्यसभा से पास कराने की जरूरत ना पड़े तो आप कह सकते हो डिसीजन एग्जीक्यूटिव डिसीजन। जैसे कि फॉर एग्जांपल हमारी प्रेजेंट सरकार ने 2014 में प्लानिंग कमीशन खत्म कर दिया और उसकी बजाय बना दिया national institute for transforming India NITI Aayog. तो ये एक एग्जीक्यूटिव डिसीजन था। लेकिन आधार एक्ट लाया गया 2016 में, फार्म बिल्स लाए गए 2020 में। इसके लिए पार्लियामेंट से एक अधिनियम पास कराने की जरूरत पड़ी, एक स्टैट्यूटरी एक्ट पास कराने की जरूरत पड़ी। ओके, तो वो लेजिस्लेटिव पावर हो गई। Joe Biden जो कि अमेरिका के राष्ट्रपति, इनके पास बहुत सारी एग्जीक्यूटिव पावर्स हैं, क्योंकि एक आदमी को सेलेक्ट करने के लिए इतना बड़ा एग्जॉस्टिव इलेक्शन का प्रोसेस होता है। तो executive decisions in the first day of office बहुत सारे लिए हैं यहाँ पे जोसेफ रॉबिनेट बाइडन ने। तो इनके बारे में बात करते हैं। He is sworn in as the 46th president of the United States of America. ये 46 वाला जो नंबर है ये याद रखिएगा, क्योंकि जो वन लाइनर पीसीएस और एसएससी टाइप के एग्जाम्पल हो, एग्जाम होते हैं उसमें सवाल पूछ दिया जाता है कि Joe Biden जो कि प्रेसिडेंट बने हैं वो कौन से नंबर के प्रेसिडेंट है, तो 45वें, 46वें, 47वें, 44वें, तो आपको 46 मार्क करना पड़ेगा, याद रखिएगा। इससे पहले Joe Biden जो कि डेमोक्रेटिक पार्टी के मेंबर हैं, ये 47th vice president भी रह चुके हैं यूएसए के फ्रॉम 2009 टू 2017, और 1973 से लेकर 2009 तक यूनाइटेड स्टेट्स के सेनेटर भी रह सकते हैं डेलावेयर नाम के स्टेट से। तो जिंदगी इनकी काफी अच्छी रही है। 1973 में सेनेटर बन गए थे, तो तब से राजा की जिंदगी जी रहे हैं ये। आप सोचिए 1973 से लेकर आज तक 47 इयर्स बीत चुके हैं। Joe Biden की जिंदगी कितनी अच्छी रही होगी आप आइडिया लगा सकते हो। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। जो प्रेसिडेंशियल इनॉग्रेशन हुआ ये यूएस कैपिटल में हुआ, ये जो वॉशिंगटन में बिल्डिंग है जहां पे मॉब अटैक हुआ था वहीं पे ये इनॉग्रेशन हुआ है। ओके, इनको शपथ किसने दिलवाई? यूएस की सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस जॉन रॉबर्ट्स ने शपथ दिलवाई है बाइडन को। और जो वाइस प्रेसिडेंट इलेक्ट हैं कमला हैरिस जी, जिनको आप बोलते हो कमला देवी हैरिस, इनको ओथ दिलवाई है यूएस की सुप्रीम कोर्ट की जस्टिस सोनिया सोतोमायर ने, जो कि पहली लैटिना जज है सुप्रीम कोर्ट की यूएस की।
ठीक है, तो twenty first of January 2021 effective Joe Biden बन गए हैं oldest sitting president of the United States, Delaware के हैं ये, पहले प्रेसिडेंट फ्रॉम डेलावेयर स्टेट और सेकंड कैथोलिक प्रेसिडेंट। ठीक है, अब यहाँ पे अपने पहले ही दिन US president Joe Biden ने 15 एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स पे साइन किए हैं और इन 15 एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स ने जो जो भी Donald Trump ने किया उसको पलटने का काम शुरू कर दिया है। देखते हैं एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स कौन कौन से हैं। आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, अगर अब तक आपने इस वीडियो को शेयर नहीं किया है, इस चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया तो बिल्कुल कर दीजिए। मुझे हेल्प करने के लिए और इस प्रकार की और वीडियोस को देखने के लिए आप ज्वाइन बटन दबा के चैनल के मेंबर भी बन सकते हैं। ऐसी बहुत सी वीडियोस और आपका सिलेबस की सारी वीडियोस मैं कवर करवाता हूँ। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, आपकी जनरल डॉट जवाब दूंगा। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे आपको इस पर्टिकुलर लेक्चर की पीडीएफ और बाकी करंट अफेयर्स की मैं जितने भी लेक्चर्स बनाता हूँ उन सबकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पे बाइडन ने रिपोर्टर से क्या बोला, we are going to in the process of rebuilding the economy do what I said throughout the campaign and while running, rebuild the backbone of the country, the middle class. अच्छी अच्छी बातें यहाँ पे बोल रहे हैं कि भाई हम इकोनॉमी को फिर से रीबिल्ड कर देंगे, अपने देश की डेमोक्रेसी को, मिडिल क्लास को फिर से रीबिल्ड करेंगे। और यहाँ पे 15 एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स निकाले हैं जो बाइडन ने, जिसने Donald Trump द्वारा लिए गए पहले के कुछ रेगुलेशंस को, पहले के कुछ डिसीजंस को ओवरटर्न करने की शुरुआत कर दी है। और आगे आने वाले समय में ऐसे बहुत से ऑर्डर्स और भी निकाले जाएंगे। व्हाइट हाउस के नए प्रेस सेक्रेटरी जो अपॉइंट किए गए हैं, समझिए, सबसे पहले तो जो बाइडन ने शपथ ली, उसके बाद जो बाइडन ने वर्चुअल सेरेमनी से बताया कि इनके मिनिस्टर कौन-कौन से होंगे। उसमें व्हाइट हाउस के प्रेस सेक्रेटरी अपॉइंट किए गए जेन पसाकी। व्हाइट हाउस के प्रेस सेक्रेटरी जेन पसाकी ने बोला कि आगे आने वाले कई दिनों और हफ्तों में बहुत सारे एग्जीक्यूटिव एक्शंस लिए जाएंगे जो कि जो बाइडन जी ने अपने इलेक्शन कैंपेन के समय अमेरिकन लोगों को प्रॉमिस किए थे, जिसमें से एक है revoking the ban on military service by transgender Americans. तो भैया जो ट्रांसजेंडर अमेरिकन्स हैं ये मिलिट्री सर्विस कर सकते हैं, इसके ऊपर बैन लगा हुआ है, इस बैन को हटाना और मैक्सिको सिटी पॉलिसी को रिवर्स करना। अब ये मैक्सिको सिटी पॉलिसी क्या है, इसके बारे में दो मिनट में आपको समझाना चाहूंगा। मैक्सिको सिटी पॉलिसी करती क्या है? मैक्सिको सिटी पॉलिसी ये बोलती है कि वो नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन जो कि यूएसए में काम कर रहे हैं, समझिए बात को, वो नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन जो कि यूएसए में काम कर रहे हैं और यूएसए को लोगों को फैमिली प्लानिंग के बारे में बता रहे हैं, तो फैमिली प्लानिंग के बारे में बताते वक्त वो अबॉर्शन को प्रमोट करने वाली चीजें नहीं बताएंगे, अबॉर्शन एक्सटेंसिव सर्विसेज को नहीं बढ़ाएंगे। कहने का मतलब यह है कि मान लीजिए कोई एक एनजीओ है एबीसीडी, वो यूएस में काम कर रहा है, अगर मैक्सिको सिटी पॉलिसी लागू है तो उस एनजीओ के ऊपर एक शर्त रखी जाएगी कि आप फैमिली प्लानिंग को प्रमोट करिए यूएसए में, लेकिन उस फैमिली प्लानिंग में आप अबॉर्शन की प्रैक्टिस को प्रमोट नहीं करोगे, आप अबॉर्शन की वॉलंटरी सर्विसेज वहां की लेडीज को, यूएस की लेडीज को प्रोवाइड नहीं करोगे। ये है आपकी मैक्सिको सिटी पॉलिसीज। यानी कहीं ना कहीं ये जो मैक्सिको सिटी पॉलिसी है ये अबॉर्शन को डिस्करेज करती है। अब अगर बात की जाए तो ये मैक्सिको सिटी पॉलिसी पहली बार कब लाई गई, तो ट्वेंटियथ ऑफ जनवरी 1985 को रोनाल्ड रीगन द्वारा लाई गई।
उसके बाद अगर आप देखोगे तो डेमोक्रेट्स और रिपब्लिकन्स में मैक्सिको सिटी पॉलिसी को लेकर काफी प्रॉब्लम्स हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल बिल क्लिंटन जब जनवरी 1993 में यूएस के राष्ट्रपति बने तो उन्होंने ये जो आपकी मैक्सिको सिटी पॉलिसी है इसको हटा दिया, ठीक है, डेमोक्रेट थे। फिर Republican president George W Bush आए जनवरी 2009 में, ठीक है, और Republican sorry George W Bush 2001 में आए, सॉरी 2009 गलती से मैं बोल गया, 2001। तो जॉर्ज डब्ल्यू बुश 2001 में आए, रिपब्लिकन प्रेसिडेंट थे, इसने फिर से मैक्सिको सिटी पॉलिसी को लागू कर दिया। फिर भाई बराक ओबामा आए जनवरी 2009 में, डेमोक्रेटिक प्रेसिडेंट थे, तो इन्होंने फिर से मैक्सिको पॉलिसी सिटी को हटा दिया, मैक्सिको सिटी पॉलिसी को हटा दिया। और फिर Donald Trump आए, चूंकि Donald Trump एक रिपब्लिकन थे तो इन्होंने फिर से मैक्सिको सिटी पॉलिसी को लागू कर दिया। तो Republican president Mexico City policy को लागू करवा रहे हैं और जो डेमोक्रेट प्रेसिडेंट है वो मैक्सिको सिटी पॉलिसी को हटा रहे हैं। तो कुल मिला के आप यहां क्या समझ रहे हो कि जो रिपब्लिकन प्रेसिडेंट है वो अबॉर्शन होना नहीं देना चाहते, मतलब वो कहीं ना कहीं चाहते हैं कि अबॉर्शन के प्रति जागरूकता उतनी ना हो, ज्यादा अबॉर्शन ना हो, यूएसए की आबादी बढ़े। दूसरी तरफ जो आपके डेमोक्रेटिक प्रेसिडेंट्स हैं वो मैक्सिको सिटी पॉलिसी को हटा देते हैं, मतलब यूएस की लेडीज को ज्यादा से ज्यादा अबॉर्शन के बारे में पता रहे। तो ये ऑफिशियल स्टांस रहा है अलग अलग डेमोक्रेटिक और रिपब्लिकन प्रेसिडेंट्स का। तो मैक्सिको सिटी पॉलिसी को हटाने की बात कर रहे हैं कौन यहाँ पे? Joe Biden. Donald Trump Mexico City policy को जनवरी 2017 में ले आए थे। चलिए, तो आगे आने वाले समय में ये जो मैक्सिको सिटी पॉलिसी है ना, इसको भी Joe Biden हटा देंगे। अब देखते हैं हेल्थ के फील्ड में Joe Biden क्या क्या करने वाले हैं। सबसे पहले तो Joe Biden चलाएंगे 100 days masking challenge. 100 days masking challenge में क्या बोला जाएगा कि नेशन वाइड फेस मास्क लगाने के लिए एक आप कह सकते हो मोमेंटम सा शुरू किया जाएगा, एक कैंपेन सा शुरू किया जाएगा। तो फेडरल बिल्डिंग्स में काम करने वाले, फेडरल लैंड में काम करने वाले, federal employees, federal contractors. Federal मतलब कि जो केंद्र सरकार है, तो यूएस की केंद्र सरकार से एसोसिएटेड जितने भी लोग हैं, जितने भी गवर्नमेंट सर्वेंट हैं, जितने भी कॉन्ट्रैक्टर्स हैं, एम्प्लॉयज हैं, उन सबको बोला जाएगा कि आप पूरी तरीके से मास्क पहनेंगे, आप पूरी तरीके से सोशल डिस्टेंसिंग मैंडेट को फॉलो करेंगे और साथ साथ पूरे देश में फेस मास्क पहनने की जो मुहिम है वो छेड़ी जाएगी। ये बहुत इंपॉर्टेंट मुहिम है क्योंकि आप समझिए Donald Trump एक ऐसा इंसान था जो कि फेस मास्क पहनता ही नहीं था, ठीक है ना, और कहीं ना कहीं वो बहुत ज्यादा फेस मास्क के यूज को प्रमोट नहीं करता था, बट बाइडन यहाँ पे कर रहे हैं। उसके बाद जो सेकंड चीज है यहाँ पे हेल्थ में ही, restructure federal government coordination to the COVID nineteen pandemic. Obama के समय पे, ओबामा जब राष्ट्रपति थे उनके समय पे एक ऑर्गेनाइजेशन कह लीजिए या डिपार्टमेंट कह लीजिए जिसका नाम था directorate for global health security and bio defence, ये एग्जिस्टेंट था। इस directorate for global health security and bio defence को कब बनाया था? इसको बनाया था 2014 के एबोला एपिडेमिक के बाद। ओके भाई, तो इस directorate for global health security and bio defence को, तो ये जो डायरेक्टोरेट था for global health security and bio defence, ये भाई Donald Trump ने हटा दिया। अब यहाँ पे इस डायरेक्टोरेट को फिर से रिवाइव किया जाएगा और एक रिस्पॉन्स कोऑर्डिनेटर भी अपॉइंट करेंगे कौन, बाइडन। फिर भाई बाइडन ने बोला है कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन को हम फिर से ज्वाइन करेंगे। अभी WHO को छोड़ने के प्रोसेस में था USA according to the official stance of Trump administration. अब मिस्टर बाइडन इस प्रोसेस को रिवर्स करके बोलेंगे कि यूएसए WHO का मेंबर रहेगा और WHO का एक्टिव लीडर रहेगा। बट यहाँ पे बाइडन बहुत शाणे हैं, ये कम चालाक नहीं है। बाइडन जानते हैं कि WHO को यूएसए की फंडिंग की जरूरत है, तो अब जब WHO के साथ दोबारा इन्वॉल्व होगा यूएसए तो अपनी बादशाहत को इंश्योर करके इन्वॉल्व होगा। चाइना की वैल्यू के रिस्पेक्ट में यूएसए अपनी वैल्यू को बढ़ा के इन्वॉल्व होना चाहेगा WHO में, कहीं ना कहीं WHO की फंक्शनिंग के ऊपर थोड़ा बहुत कंट्रोल पाने की कोशिश करेगा यूएसए, क्योंकि यूएसए की फंडिंग जाने के बाद WHO को काफी नुकसान हुआ है। तो यहाँ पे WHO को भी यूएसए की जरूरत है, उसकी फंडिंग की जरूरत है। तो ऑब्वियस सी बात है जब बाइडन WHO को ज्वाइन करेंगे तो कुछ शर्तों के साथ, कुछ कंडीशंस, कुछ निगोशिएशंस के बाद ही ज्वाइन करेंगे। उसके बाद extend eviction and foreclosure moratoriums. Eviction and foreclosure moratoriums क्या है? देखिए आपको पता है कोरोना का पेंडेमिक लग गया, अमेरिकन की जेब में पैसे नहीं रहे, तो वो अमेरिकन जो कि शहरों में घरों में रह रहे थे उनके खिलाफ एविक्शन नोटिस आने लगे। एविक्शन नोटिस समझते हैं कि भाई तुमने घर का रेंट नहीं दिया, घर छोड़ो, या तो रेंट दो। अब न्यूयॉर्क जैसे सिटी में और जो बड़ी बड़ी सिटीज हैं वहां पे आप बिना रेंट दिए ज्यादा लंबे समय रह नहीं सकते, और रेंट दोगे कहां से, नौकरी चली गई कोविड के समय पे, तो क्या किया जाए? तो यहां पे जो लैंडलॉर्ड है वो आपके अगेंस्ट इविक्शन नोटिस दे देगा, आपसे बोला जाएगा छोड़ो। तो 4 सितंबर, विद इफेक्ट फ्रॉम 4 सितंबर, centre for disease control and prevention से क्या बोला गया कि भाई 4 सितंबर से लेके 31 दिसंबर तक या कह लीजिए फर्स्ट ऑफ जनवरी तक किसी भी टेनेंट को उसके घर से जबरदस्ती एविक्ट नहीं किया जाएगा, जबरदस्ती निकाला नहीं जाएगा। तो centre for disease control and prevention को यह पावर दी गई कि एविक्शन नोटिसेस जारी नहीं किए जाएंगे लोगों के अगेंस्ट जिन्होंने बोला है कि उनके पास पैसों की क्राइसिस है, वो अपने घर का रेंट नहीं दे पा रहे हैं। ये चीज 4 सितंबर को लागू की गई और कहीं ना कहीं 1 जनवरी तक चलनी थी। अब ये चीज खत्म हो चुकी है। बाइडन ने बोला है कि हम इस चीज को एक्सटेंड करेंगे, मतलब एविक्शन प्रोसीडिंग्स ना सर्व की जा सके लोगों के अगेंस्ट, हम इस बात को इंश्योर करेंगे कम से कम 31 मार्च तक। हालांकि अभी तक कोई फॉर्मल डिसीजन आया नहीं है बाइडन की तरफ से। प्लस आप समझिए लगभग 11 मिलियन मॉर्टगेजेस जो है ना उनको गारंटी किया है VA, department of agriculture and HUD. देखिए department for agriculture housing and urban development and veterans affair. तो ये जो department of agriculture housing and urban development है ना, कहीं ना कहीं इसमें हाउसिंग आता है और कहीं ना कहीं इसमें वेटरन अफेयर आता है। तो यूएस आर्मी में काम करने वाले जो पुराने लोग हैं उनको कहीं ना कहीं घर प्रोवाइड किए गए।
उन घर के अगेंस्ट मॉर्टगेजेस हैं। अब अगर वो अपना पेमेंट नहीं कर पा रहे हैं घर का, तो क्या आप उनको घर से उखाड़ के बाहर फेंक दोगे? तो ऐसी 11 मिलियन मॉर्टगेजेस पड़ी हुई हैं किसके पास? Department of agriculture housing and urban development के पास। तो ये लोग जो इन घरों में रह रहे हैं, क्या आप इनको इविक्शन नोटिस सर्व कर दोगे अगर इन्होंने बैंक को पैसा नहीं लौटाया या अगर इन्होंने अपने लैंडलॉर्ड को पैसा नहीं लौटाया? तो ऐसे केसेस में Joe Biden department of agriculture housing और अर्बन डेवलपमेंट से भी ये बोलेंगे कि भाई इन लोगों के अगेंस्ट इविक्शन नोटिस आप मत जारी करिए कम से कम थर्टी फर्स्ट मार्च तक, इनको स्टेबलाइज करने का समय दीजिए। फिर भाई ये बोला गया, पहले तो देखिए स्टूडेंट की जो लोन पेमेंट्स थी उस पर पॉज लगाया गया था 30 सितंबर तक, मतलब कि जो भी लोन की किस्तें वापस करनी है, यूएस में पढ़ने वाले जो स्टूडेंट्स हैं वो जो भी लोन भर रहे हैं उसकी जो इंटरेस्ट की किस्तें लगाई जा रही हैं, पहले बोला गया था कि 30 सितंबर तक आपको कोई किस्त नहीं देनी। अब ये बोला गया कि ओवरऑल जो स्टूडेंट लोन ले रखे हैं बच्चों ने, दस हजार डॉलर, टेन थाउजेंड डॉलर्स तक के स्टूडेंट लोन्स जिसने भी अमेरिका के अंदर ले रखे हैं, टेन थाउजेंड डॉलर्स तक के स्टूडेंट लोन माफ कर दिए जाएंगे। या फिर मान लीजिए किसी ने ज्यादा का दे रखा है तो उसको दस हजार डॉलर्स की रिबेट दी जाएगी। अब याद रखिएगा ये जो पॉलिसी है ना, ये केवल यूएस के सिटीजन्स के लिए है। ऐसा नहीं है कि आप इंडिया के और इंडिया से वहां पढ़ने जा रहे हो और आपके ऊपर एक लाख डॉलर का लोन है तो आपके भी दस हजार डॉलर माफ कर देंगे। आगे माफ कर दें तो बात अलग है, बट अभी के जो कुछ भी किया जा रहा है वो यूएस के सिटीजन्स के लिए किया जा रहा है। तो ऐसा बोला जा रहा है कि बाइडेन ने जो कैंपेन प्लेज किया था कि हम ten thousand dollars of student loan माफ कर देंगे, तो वो भी आगे लेके आया जाएगा, लेकिन ये एक एग्जीक्यूटिव डिसीजन नहीं हो पाएगा, क्योंकि टेन थाउजेंड डॉलर्स पर स्टूडेंट लोन अगर आपको माफ करने हैं ना, तो आपको कांग्रेस से बिल पास कराना पड़ेगा। इसलिए as an executive action Biden ये डिसीजन नहीं ले सकते, क्योंकि यहाँ पैसों की बात है। फिर पेरिस क्लाइमेट चेंज एग्रीमेंट के नेगोशिएशंस, जिसको Donald Trump ने बिना मतलब के छोड़ दिया था, यहां पे जो बाइडन ने उसको फिर से ज्वाइन कर लिया। तो पेरिस क्लाइमेट अकॉर्ड को जो बाइडन फिर से ज्वाइन करेंगे। पेरिस क्लाइमेट नेगोशिएशंस जो कि ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर हुए थे, वहां पे ओबामा ने जो भी अपने प्रोमिसेस दिए थे और आगे आने वाले समय में यूएसए बात करके जो भी प्रोमिसेस देगा उसको ऑनर करेंगे जो बाइडन, ऐसा इन्होंने बोला है। फिर बहुत सारे ऐसे एनवायरमेंटल प्रोजेक्ट्स जो Donald Trump ने चलाए थे, उन एनवायरमेंटल प्रोजेक्ट्स को यहां पे कैंसिल करने की बात की है बाइडन ने। ऐसे दो प्रोजेक्ट्स मैं ऑलरेडी कवर कर चुका हूं, एक है कीस्टोन एक्सेल प्रोजेक्ट, एक है Arctic national wild life refuge. ये दोनों थंबनेल से आप दोनों वीडियोस देख लीजिए जाके। पहले की आप टाइटल देख सकते हो, Trump drilling oil in Arctic national wild life refuge. तो आर्कटिक मेरे नाम Harshit Dwivedi के साथ यूट्यूब में सर्च मारिए, आपको ये वीडियो मिल जाएगी। दूसरा कीस्टोन एक्सेल पाइपलाइन प्रोजेक्ट क्या है, मैंने कल ही वीडियो बनाई, तो कीस्टोन मेरे नाम Harshit Dwivedi के साथ यूट्यूब में सर्च मारिए, कीस्टोन एक्सेल मेरे नाम के साथ सर्च मारिए, आपको दोनों वीडियोस मिल जाएंगे। आप दोनों वीडियोस देख लीजिए जाके। कहीं ना कहीं इन दोनों वीडियोस में आपको पता चलेगा कि Donald Trump ऐसे प्रोजेक्ट्स को अप्रूवल दे रहे थे जो कि यूएस के एनवायरनमेंट को नुकसान पहुंचाते हैं, और बाइडन मोस्ट प्रॉब्ली इन प्रोजेक्ट्स को आने वाले समय में बंद कर देंगे। तो ऐसे 100 harmful presidential proclamations memoranda of permit जिनको ट्रंप ने अप्रूवल दिया है बट वो यूएस के एनवायरनमेंट के लिए खतरनाक है, उसको बाइडन वापस ले लेंगे, ऐसा यहां पे बोला जा रहा है।
फिर भाई बाइडन अपने देश की यूएसए की एजेंसीज को डायरेक्ट करेंगे कि भाई व्हीकल, फ्यूल, इकोनॉमिक और एमिशन स्टैंडर्ड्स को रिवाइज करिए। Okay, and placing federal working groups to deal with green house gases. कहने का मतलब यह है कि जो फेडरल वर्किंग ग्रुप्स हैं, खासकर जो एनवायरनमेंट से रिलेट करते हैं, उनको एक ऑर्डर दिया जाएगा कि ग्रीन हाउस गैसेस से निपटने के लिए इमरजेंसी बेसिस पे एक प्लान बनाइए। व्हीकल, फ्यूल, इकोनॉमिक और एमिशन स्टैंडर्ड्स को रैशनलाइज करिए। इस तरीके के ऑर्डर्स भी यहाँ पे जो बाइडन इशू कर रहे हैं। फिर भाई रेशियल इक्वालिटी की बात करें जो बाइडन, फेडरल गवर्नमेंट जो भी पैसा एलोकेट करती है अपने बजट में, ये फेडरल मनी प्रॉपर तरीके से, प्रपोर्शनेट तरीके से हर कम्युनिटी में बटे, चाहे वो धार्मिक कम्युनिटी हो, चाहे कलर की कम्युनिटी हो, कोई सी भी कम्युनिटी हो, हर कम्युनिटी का इक्विटेबल तरीके से डेवलपमेंट हो, उनके प्रेजेंस के हिसाब से प्रोपोर्शनेटली उनके पास पैसा पहुंचे, इस चीज को इंश्योर करना है फेडरल गवर्नमेंट को। किसके थ्रू? अपने फाइनेंसेस के थ्रू। ठीक है ना भाई। तो कहीं ना कहीं office of the management and budget, office of the management and budget इस बात को एनालाइज करेगा कि जो भी फेडरल मनी है, इस बात को इंश्योर किया जाए कि वो मनी देश में जो भी रेशियल कम्युनिटीज एग्जिस्ट करती हैं उनके बेनिफिट में प्रोपोर्शनल तरीके से इस्तेमाल किया जाए, ना कि सिर्फ व्हाइट सुपीरियरिटी, व्हाइट क्लास के लोग फायदे के लिए इस्तेमाल किया जाए और ब्लैक्स को कुछ भी ना मिले, ये नहीं होना चाहिए। फिर भाई count non citizens in US census again. President Donald Trump ने जुलाई 2020 में एक ऑर्डर इशू किया, जुलाई 2020 में, और ऑर्डर क्या था कि अनडॉक्यूमेंटेड अमेरिकन्स को काउंट करने की जरूरत नहीं है। अभी अनडॉक्यूमेंटेड अमेरिकन्स को काउंट ना करने की जरूरत क्या है? देखिए, यूएस में लंबे समय से इमिग्रेंट्स आते रहे और इन इमिग्रेंट्स को अभी ऑफिशियली यूएस की सिटीजनशिप नहीं मिली है, तो ये इमिग्रेंट्स बीच में लटके हुए हैं। अब यहाँ पे दो व्यू पॉइंट्स है। ट्रंप तो बिल्कुल ही एंटी इमिग्रेंट है, ट्रंप बोल रहा है कि हम इमिग्रेंट्स को कोई प्रोटेक्शन नहीं देंगे। यहाँ पे जो बाइडन इन इमिग्रेंट्स की तरफ थोड़ा सॉफ्ट दिल रखते हैं, ठीक है ना भाई। तो यहाँ पे कम से कम इन इमिग्रेंट्स को यूएस की पॉपुलेशन में तो गिना जाए, ऐसा बोल रहे हैं जो बाइडन। Donald Trump ने बोला कि ये इमिग्रेंट्स तो अमेरिकन सिटीजन है ही नहीं, ये इलीगल एंट्री है हमारे देश में, तो ये हमारी पॉपुलेशन में काउंट ही नहीं होंगे। अगर इनको पॉपुलेशन में काउंट किया जाता है, यूएस सेंसस में काउंट किया जाता है, तो इनके लिए भी कुछ फाइनेंशियल एलोकेशन होगा, इनको भी सरकार कुछ ना कुछ हेल्प मदद करवाएगी। Donald Trump ने हेल्प देने से मना कर दिया और इनको सेंसस में जोड़ने से मना कर दिया। जो बाइडन ने बोला कि नहीं भाई, अमेरिका में जो रहने वाले लोग हैं उनको कहीं ना कहीं सेंसस में काउंट किया जाए, उनको आप एक अलग हेड में रख सकते हो, इमिग्रेंट्स के हेड में रख सकते हो, और कहीं ना कहीं जो फाइनेंसेस, जो भी बजट डिसाइड होगा उसमें प्रॉपर पैसा रीजनेबल तरीके से थोड़ा बहुत इनके बेनिफिट के लिए भी एलोकेट किया जाएगा। Donald Trump ने तो इन इमिग्रेंट्स को बिल्कुल ही बेनिफिट देने से मना कर दिया था, ठीक है भाई। फिर भाई strengthen work place discrimination protection, work place पे डिस्क्रिमिनेशन ना हो जेंडर के आधार पर, जाति आधार पर, सेक्स के आधार पर, जेंडर आइडेंटिटी के आधार पर, तो एलजीबीटीक्यू अमेरिकन्स को सारे राइट्स मिलने चाहिए, इस बात को इंश्योर करेंगे बाइडन। फिर defend dreamers programme for undocumented young Americans.
जैसा कि मैंने आपको बताया कि बहुत लंबे समय से यूएस के अंदर इमिग्रेशन चल रहा है, उसके चलते बाहर से बहुत सारे लोग यूएस के अंदर आ गए। अब जो बाहर से लोग यूएस के अंदर आए, जो एडल्ट थे वो तो एडल्ट थे, उनके बच्चे भी तो आए। अभी ऐसे बहुत से बच्चे हैं, एक मिलियन अनडॉक्यूमेंटेड यंग पीपल हैं अमेरिका में जो कि अपने एडल्ट माँ बाप के साथ आए थे। हाँ, वो अमेरिका में रह रहे हैं, लेकिन उनके पास अमेरिका की सिटीजनशिप नहीं है। तो उनके लिए एक प्रोग्राम चलाया जाएगा, डिफेंड ड्रीमर्स प्रोग्राम। इनको ड्रीमर्स बोला जा रहा है इन लोगों को। वो बच्चे जो इमिग्रेंट्स के साथ अमेरिका में एंट्री मारे थे, कहीं ना कहीं उनको इस देश की सिटीजनशिप मिलनी चाहिए ताकि वो इस देश की प्रोग्रेस में आगे काम दे सके। एक समय ऐसा आया था कि इन बच्चों को अमेरिका से वापस डिपोर्ट करने की बात की जा रही थी, लेकिन प्रेसिडेंट ओबामा ने बचा लिया और प्रेसिडेंट ओबामा ने बोला कि इन बच्चों की कोई गलती नहीं है, ये अमेरिका में ही रहेंगे। ठीक है ना भाई। तो डिफेंस ड्रीमर्स प्रोग्राम यानी जो बाहर से इमिग्रेंट्स इंडिया में आए हैं, सॉरी यूएसए में आए हैं, इन इमिग्रेंट्स के जो बच्चे हैं ना, उनको यूएस से उठा के बाहर नहीं फेंका जाएगा, उन्हें भी यूएस के अंदर राइट्स दिए जाएंगे और आगे आने वाले समय में हो सकता है उनको सिटीजनशिप भी दी जाए। फिर भाई जो मुस्लिम ट्रेवल बैन लगाया था Donald Trump ने, इसको हटाया Joe Biden ने। तो 2017 में, 2017 में जैसे Donald Trump प्रेसिडेंट लगेंगे, इन्होंने बोला कि भाई Syria, Iran, Iraq, Sudan, Libya, Somalia और यमन, यहां से पहली बात तो कोई यूएस आ नहीं सकता और कोई यूएस में इमिग्रेट नहीं कर सकता। और बाद में 2020 में, 2020 में Eritrea, Nigeria, Myanmar, Kyrgyzstan, Tanzania को भी उन कंट्रीज में जोड़ दिया गया जहां से लोग यूएस में आ नहीं सकते और ना ही यूएस में इमिग्रेट कर सकते हैं। ठीक है भाई। फिर change Trump's arrest priorities for immigration and customs enforcement. यहां पे बात हो रही है इंटीरियर इमिग्रेशन एनफोर्समेंट की। अगर आप यूएस के बॉर्डर की बात करो, ठीक है ना भाई, तो यूएस के बॉर्डर से अगर आप 100 माइल्स के और अंदर की तरफ आ जाते हो, तो मान लीजिए यह है यूएसए, ठीक है ना, यूएसए के बॉर्डर मान लीजिए 100 माइल तक अंदर ये है, तो अगर इतने इलाके में देखिए बॉर्डर के 100 माइल्स तक का जो इलाका है वहां पे अगर आप इमिग्रेशन को इन्फोर्स कर रहे हो तो बात अलग है। अगर उससे आप दूर चले जाते हो और इंटीरियर में आ जाते हो यूएस को, यहां पे अगर आप इमिग्रेशन को इन्फोर्स कर रहे हो तो उसको बोला था इंटीरियर इमिग्रेशन इन्फोर्समेंट। यानी कि देश की जनता से उन लोगों को आइडेंटिफाई करना, उन लोगों को सेग्रीगेट करना जो कि एक्चुअली में अमेरिका में नहीं है, अमेरिका के नहीं बट वो अमेरिका में आ गए, और उनको सेग्रीगेट करके देश से बाहर निकालना। ट्रंप ने इमिग्रेशन और कस्टम्स एनफोर्समेंट अथॉरिटी को इतनी ताकत दे दी थी कि इंटीरियर इमिग्रेशन एनफोर्समेंट को चेक करो और जो लोग बाहर से आ रखे हैं इलीगली यूएसए में उनको उठा के बाहर निकालो। यहां पे Joe Biden ने बोला है अपनी डिपार्टमेंट ऑफ होमलैंड सिक्योरिटी से कि ठीक है भाई, जो इलीगली यूएसए में आया है उसके खिलाफ एक्शन लेना है, लेकिन आपको अमेरिकन पीपल के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना है, ठीक है ना भाई, और हमें इस प्रकार से डिसीजंस लेने जो कि हमारी वैल्यूज, हमारी प्रायोरिटीज और हमारी ग्लोबल इमेज के हिसाब से हो। यानी कि आपने तुरंत ही लोगों को पकड़ा और उनको उठा के बाहर फेंकना शुरू कर दिया, ये आप नहीं करोगे। Donald Trump के समय पे यही हो रहा था।
तो इंटीरियर इमिग्रेशन एनफोर्समेंट जो कि Donald Trump के समय पे बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट हो गया था, उसको जो बाइडन के समय में थोड़ा रिलैक्स किया गया है। फिर जो बॉर्डर वॉल कंस्ट्रक्शन की बात करें, Donald Trump का एक बहुत बड़ा एजेंडा था कि यूएसए और मैक्सिको के बीच में बॉर्डर वॉल बना दी जाए ताकि मैक्सिको से जो लोग यूएसए के साइड घुसाते हैं वो ना घुस पाए। ऐसी कोई बॉर्डर वॉल कंस्ट्रक्ट नहीं की जाएगी, ये बाइडन ने बोला है। फिर लाइबेरियंस, लाइबेरिया नाम की कंट्री से बहुत सारे लोग जो यूनाइटेड स्टेट्स में आ गए थे, उनको यूनाइटेड स्टेट्स से वापस भेजने की बात की जा रही थी। कहीं ना कहीं वो यूनाइटेड स्टेट्स में रहने वाले थे थर्टीएथ ऑफ जून 2021 तक। एक समय के लिए बात हो रही थी कि प्रेसिडेंट ट्रंप हो सकता है उनको देश से बाहर ही निकाल दे, लेकिन प्रेसिडेंट ट्रंप ने एक्चुअली उनका थर्टीएथ ऑफ जून 2020 तक रहना था। प्रेसिडेंट ट्रंप ने इस लिमिट को बढ़ा के थर्टी ऑफ जून 2021 तक किया और प्रेसिडेंट ट्रंप शायद इनको हटाने वाले थे। मतलब बार बार जो लाइबेरियंस को अमेरिका से बाहर निकालने की बात की जा रही थी, उनको बाहर निकालने की बजाय एक एक साल का एक्सटेंशन दिया जा रहा था। Donald Trump से पूरी उम्मीद थी कि एक्सटेंशन बंद कर दिया जाएगा, बट कहीं ना कहीं Donald Trump ने एक साल का एक्सटेंशन दे दिया। अब Joe Biden बोल रहे हैं कि ये लाइबेरियंस को एक साल का एक्सटेंशन हम और देंगे, यानी अब ये लाइबेरियंस यूएसए में थर्टी ऑफ जून 2022 तक रह सकते हैं। तो पहले थर्टी ऑफ जून 2020 तक थे, एक साल का एक्सटेंशन दिया ट्रंप ने और अब बाइडन ने एक साल का एक्सटेंशन और दे दिया है। ट्रंप से पूरी उम्मीद थी अगर वो जीत के आ जाता तो हो सकता है कि इन लाइबेरियंस को यूएसए में रहने नहीं देता, सीधे ऑर्डर निकाल देता कि बाहर निकलो यहां से। ठीक है भाई। फिर रेगुलेटरी एक्शंस, एडमिनिस्ट्रेशन में और रेगुलेशन में एंड टाइम पे Donald Trump के एडमिनिस्ट्रेशन ने जो जो भी चेंजेस किए हैं उन चेंजेस को रोकने की रिस्पॉन्सिबिलिटी दी है जो बाइडन ने। किसको? व्हाइट हाउस के chief of staff Ron Klain को। ठीक है भाई। और एथिक्स, साफ साफ यहां पे जो बाइडन ने बोला है कि जो लोग भी मेरे मिनिस्ट्रीज में आ रहे हैं, जो लोग भी मेरे अंदर काम कर रहे हैं, उनको एक एथिक्स प्लेज पे साइन करना पड़ेगा। ठीक है ना भाई। और ये एथिक्स प्लेज पे लिखा हुआ होगा कि वो अपना काम को एथिकल तरीके से करेंगे, सब कुछ सही तरीके से होगा, और सही तरीके से नहीं हुआ, ऑनेस्टी डिसेंसी से काम नहीं किया तो मैं ऑन द स्पॉट सस्पेंड कर दूंगा उस पर्टिकुलर पर्सन को, ऐसा बोला है जो बाइडन ने। ठीक है भाई। तो अब आप देख सकते हैं कि जो बाइडन ने बिल्कुल ही उन डिसीजंस को एक असॉल्ट की तरह ओवरटर्न करना शुरू कर दिया जो कि Donald Trump के समय पे लिए गए थे। ओके, चाहे वो एनवायरमेंटल एजेंडा हो, चाहे पैंडेमिक का रिस्पॉन्स हो, चाहे एंटी इमिग्रेशन पॉलिसीज हो, इकोनॉमिक रिकवरी में क्या बोलते हैं Joe Biden, ये आगे आने वाले समय में पता चलेगा। तो I hope आपको कुछ ना कुछ यहाँ पे सीखने को मिला हो दोस्तों, important decisions taken by Joe Biden on the first day of office. आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई हो। नीचे कमेंट बॉक्स में व्यू पॉइंट जरूर दीजिएगा। गुड।